हेलो दोस्तों, Online Study Point में आपका स्वागत है। और आज की जो हमारी वीडियो है Current Affairs की काफ़ी इम्पोर्टेंट वीडियो है, जिसमें हम राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जितनी भी महिला नियुक्तियाँ हुई हैं, जो कि आने वाले सभी एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, सारा हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। सो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। आई होप वीडियो आपको पसंद आए एंड प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारा मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो इसको डाउनलोड कर लीजिए। डेली की फ्री पीडीएफ्स, ऑडियोज़, क्विजेस सभी कुछ आपको यहाँ मिल जाएंगे। इसके अलावा जो हम बात करें जनवरी से लेकर अक्टूबर तक, यानी पिछले 10 महीने की Current Affairs की 601 लाइनर्स की जो PDF है मात्र ट्वेंटी रुपीज़ में आपको अवेल कराई जा रही है। तो जिस किसी ने भी अभी तक परचेज़ नहीं की है आप जाकर के कर सकते हैं, आपको बहुत हेल्प करने वाली है। देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन, सुप्रीम कोर्ट में जज बनने वाली पहली महिला वकील कौन है? तो सुप्रीम कोर्ट में जज बनने वाली जो पहली हम बात करें महिला बनी है वो हैं कौन? इंदु मल्होत्रा। ठीक है, और जब बात आई है सुप्रीम कोर्ट की तो हम बात करें इस्टेब्लिश कब कंसीडर किया जाता है, ट्वेंटी एट्थ ऑफ जैन 1950, है ना। है कहाँ पर Supreme Court of India? So it is in the New Delhi. और current chief justice of India यानी कि सी जे आई कौन है? तो ये हैं एस ए बोबड़े। ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। ओके, और जो है इनका कार्यकाल कब से शुरू हुआ? तो 18 नवंबर 2019 से। ठीक है, इनसे पहले कौन थे? तो रंजन गोगोई थे। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, यूएनडीपी की सद्भावना दूत कौन बनी है? तो यूएनडीपी आया है तो what's the full form of UNDP? So United Nations Development Programme. Okay, हम बात करें इसकी जो सद्भावना दूत बनी है वो बनी है पद्मा लक्ष्मी। ठीक है, बात करें हम, अ, UNDP United Nations Development Programme, तो इसको इस्टेब्लिश किया गया था 22 नवंबर 1965 को, है ना। हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका? न्यूयॉर्क में है। ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं जो भी मैं आपको बता रही हूँ। सो यूएनडीपी का फुल फॉर्म भी याद रखेंगे, United Nations Development Programme, headquartered in the New York. Establish कब हुआ था? तो ट्वेंटी सेकेंड नवंबर 1965। ठीक है, करंटली ये 177, 177 देशों में काम कर रहा है। और इनके हेड की हम बात कर लें तो ये भी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, क्या नाम है इनका? एच एम स्टेनर, ठीक है ना। एच एम स्टेनर जो है करंट हेड है ऑफ यूएनडीपी। ओके, आगे बढ़ते हैं। सेना की पहली महिला जज कौन बनी है? तो हम बात करें आर्मी की जो पहली आ, महिला जज बनी है तो वो बनी है ज्योति शर्मा। ओके, बात आई है आर्मी की, सो स्टैब्लिश हुई थी 1895 में। हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में है। और एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट, जो आर्मी डे सेलिब्रेट किया जाता है वो कब किया जाता है? तो ये किया जाता है जनवरी में, पंद्रह जनवरी को। आर्मी डे जो है फिफ्टींथ ऑफ जन को जो है सेलिब्रेट किया जाता है। हम बात करें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है करंटली, तो जनरल मनोज मुकुंद नरवणे जो है क्या है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है। और हम बात करें vice chief of army staff, तो ये भी याद रखेंगे आप, ल्यूटिनेंट जनरल सतिंदर कुमार सैनी। ठीक है, क्या नाम है? ल्यूटिनेंट जनरल सतिंदर कुमार सैनी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। डब्ल्यू एच ओ की हम बात करें भारत से है ना, जो मुख्य वैज्ञानिक बनी हैं, या फिर हम बात करें वाइस चेयरपर्सन जो बनी है वो कौन बनी है? सो ये हैं सौम्या स्वामीनाथन। कौन है? सौम्या स्वामीनाथन। बात करें डब्ल्यू एच ओ की तो फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन। ठीक है, स्टैब्लिश कब किया गया था? तो सेवन अप्रैल 1948। ठीक है ना, इसीलिए हम वर्ल्ड हेल्थ डे सेलिब्रेट करते हैं ऑन दी सेवेंथ अप्रैल। ठीक है, हम बात करें इसका हेडक्वार्टर, तो ये भी पूछा जाता है एग्जाम्स में, ये है कहाँ? जेनेवा में, Geneva is in the Switzerland. और करंट जो हेड है वो कौन है? टेड्रस एधनॉम। ये कुछ फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। अगला देखेंगे क्वेश्चन, भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड की पहली महिला डीआईजी कौन बनी है? तो पहली महिला डीआईजी जो बनी है वो बनी है नुपुर कुलश्रेष्ठ। कौन बन गई है? नुपुर कुलश्रेष्ठ बनी है। हम बात करें इंडियन कोस्ट गार्ड की, ठीक है, तो ये जो है स्टैब्लिश हुआ था 18 अगस्त 1978 को। ठीक है, 18 अगस्त 1978 को। और हम बात करें कोस्ट गार्ड डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये फर्स्ट फेब को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, इनका मोटो अगर पूछ लिया जाए किसी एग्जाम में तो वो भी हमें पता होना चाहिए। इनका मोटो क्या है? तो वयम रक्षामः। ठीक है, इंग्लिश में क्या होगा? वी प्रोटेक्ट. ठीक है, और हम बात करें डायरेक्टर जनरल जो हैं भारतीय तटरक्षक बल के, तो वो कौन है? कृष्ण स्वामी नटराजन। कौन है? कृष्ण स्वामी नटराजन। ठीक है, सो इतनी इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ से मिलती है।
आगे बढ़ेंगे हम यूएन वुमेन, ठीक है, United Nations entity for gender equality and the empowerment of women, ये जो है पूरा फुल फॉर्म है इसका क्या, United Nations entity for gender equality and the empowerment of women. Form कब हुआ था ये? 2 जुलाई 2010 को, ठीक है, 2 जुलाई 2010 को। हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क में। तो बात की जा रही है कि इसकी उप कार्यकारी अध्यक्ष कौन बनी है, तो इसकी उप कार्यकारी जो अध्यक्ष हैं वो बनी है अनीता भाटिया। यूएन वुमेन की उप कार्यकारी अध्यक्ष बन गई हैं अनीता भाटिया, ठीक है। और हम बात करें इसकी अध्यक्ष की, प्रेसिडेंट की, हेड की, तो वो कौन है? तो ये हैं फुमजिले, ठीक है, थोड़ा सा टिपिकल नेम मुझे लगा, फुमजिले म्लाम्बो, जो कि बिलोंग करती हैं साउथ अफ्रीका को। वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर, तो हम बात करें वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर बनी है हिना जायसवाल। कौन बन गई है? हिना जायसवाल। अब बात आई है वायुसेना की, इंडियन एयरफोर्स की, तो ये स्टैब्लिश हुआ था 1932 को, ठीक है। वायुसेना अध्यक्ष जो हैं करंटली हम बात करें air chief marshal Rakesh Singh Bhadauria, okay. Atlantic महासागर पार करने वाली पहली महिला पायलट कौन बन गई हैं? तो हम बात करें अटलांटिक महासागर पार करने वाली पहली महिला पायलट बनी है Aarohi Pandit. First woman pilot to cross the Atlantic Ocean and Pacific Ocean in a light sport aircraft. Light sport aircraft से आ, हम बात करें अटलांटिक ओशन और पैसिफिक ओशन को पार करने वाली पहली महिला बनी है आरोही पंडित। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन, पहली महि-, जो महिला लड़ाकू विमान पायलट जो बन गई हैं तो कौन बन गई हैं? तो तीन नाम आपको याद रखना है, ये ट्रायो है, एक तो ऑप्शन में है ही भावना कांत, ठीक है, दूसरी है अवनी चतुर्वेदी और तीसरी है मोहना सिंह, ठीक है। यूरोपीय आयोग, यूरोपियन यूनियन सुना होगा सभी ने, अभी लास्ट मंथ ही जो है काफ़ी न्यूज़ में रहा है, ब्रिटेन ने इसकी मेंबरशिप छोड़ दी है। यूरोपीय आयोग की पहली महिला अध्यक्ष कौन बन गई हैं? तो सही आंसर है इसका उर्सुला वॉन डेर लेयन। कौन बन गई हैं? उर्सुला वॉन डेर लेयन, ठीक है, थोड़ा सा लंबा नाम है बट याद होना चाहिए। इसकी हम बात करें 27 कंट्रीज जो हैं करंटली मेंबर हैं यूरोपियन यूनियन की।
भारत की पहली महिला एंबुलेंस ड्राइवर कौन बनी है? तो भारत की पहली महिला एंबुलेंस ड्राइवर बनी है एम वीरा लक्ष्मी। और ये कहाँ पर है, मतलब कहाँ बनी है? तो आंसर है इसका तमिलनाडु। तमिलनाडु की बात आई है तो कैपिटल इज चेन्नई। सीएम कौन है? एडापाडी के पलानीस्वामी। गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। विश्व बैंक की CFO, what's the full form of CFO? So chief financial officer as well as MD कौन बनी है? तो सही आंसर है इसका अंशुला कांत। ठीक है, अंशुला कांत। बात करें वर्ल्ड बैंक की, सो स्टैब्लिश हुआ था 1944 को। हेडक्वार्टर इसका है in the capital of USA Washington DC. President कौन है इसके? तो प्रेसिडेंट हैं डेविड मालपास। ठीक है, और सीएफओ और एमडी बन गई हैं कौन? अंशुला कांत। नौसेना की पहली महिला पायलट कौन बनी है? तो नौसेना की ऑफ इंडियन नेवी की जो पहली महिला पायलट बनी है वो बनी है सब लेफ्टिनेंट शिवांगी सिंह। ठीक है, और हम बात करें इंडियन नेवी डे कब होता है? तो ये होता है ऑन दी फोर्थ दिसंबर। ठीक है, और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है? तो आंसर है इसका admiral Karambir Singh. ICC match referee की अंतर्राष्ट्रीय पैनल में शामिल होने वाली प्रथम महिला कौन है? सो, इसका जो सही आंसर है वो क्या है? ये है जी एस लक्ष्मी। क्या है सही answer? G S Lakshmi. ICC की बात आई है तो इसके बारे में हम देखेंगे। स्टैब्लिश हुआ था 1909 में। कब हुआ था? 1909 में। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? तो ये है दुबई, यूएई है ना, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में। कहाँ? दुबई में। 104 मेंबर कंट्रीज हैं इसकी। सीईओ भी आप याद रखेंगे कौन है? मनु साहनी है। और अध्यक्ष प्रेसिडेंट जो है वो कौन है? इमरान ख्वाजा हैं। ठीक है, भारतीय पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो भारतीय पैरालंपिक समिति के जो अध्यक्ष बन गई हैं वो बन गई हैं दीपा मलिक। ठीक है, डी जो है करेक्ट ऑप्शन होगा, इनके बारे में तो सभी को पता होगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन, ब्रिटेन की गृह सचिव होम सेक्रेटरी हम बात कर रहे हैं तो आंसर है इसका प्रीति पटेल। ठीक है, हॉक एडवांस जेट मिशन को अंजाम दे सकने वाली प्रथम महिला पायलट कौन बनी है? सो, इसका जो सही आंसर है वो है मोहना सिंह जितरवाल। क्या है सही answer? Mohna Singh Jitarwal. Hawk advance jet mission, so answer is Mohna Singh Jitarwal.
पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल पाकिस्तान में हम बात कर रहे हैं तो कौन बनी है? तो आंसर है इसका डॉक्टर निगार जौहर। ठीक है, पाकिस्तान की बात आई है, कैपिटल है इस्लामाबाद। इमरान खान जो है यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। सबसे युवा महिला सांसद कौन बनी है? सो, इसका जो सही आंसर है वो है चंद्रानी मुर्मू। क्या है सही आंसर? चंद्रानी मुर्मू। हम बात करें आ, ये सांसद बनी है कहाँ से? कोइंझार उड़ीसा से। ठीक है, ये भी अगर पूछ लिया जाता है कोइंझार उड़ीसा। ठीक है, और आ, किस पार्टी को बिलोंग करती हैं? तो बीजू जनता दल। ठीक है, क्या? बीजू जनता दल। ब्रिटेन की वित्त मंत्री कौन बनी है? सो ब्रिटेन की हम बात करें वित्त मंत्री तो ये हैं ऋषि सुनाक। भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी की पहली महिला अध्यक्ष। सो बात कर रहे हैं हम भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी। ठीक है, सो अध्यक्ष बनी है इसकी चंद्रिमा शाह। ठीक है, स्थापना कब हुई थी इसकी? 1935 में हुई थी और हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका? तो न्यू दिल्ली में है, है ना। आगे बढ़ेंगे, यूएसए के उपराष्ट्रपति चुनाव लड़ने वाली भारतीय मूल की महिला कौन है? तो ये तो सभी को पता होने वाला है। आंसर है इसका कमला हैरिस। अगर पूछ लिया जाता है ये किस पार्टी को बिलोंग करती हैं तो डेमोक्रेटिक पार्टी। ठीक है, देश की पहली ट्रांसजेंडर, ठीक है, चुनाव आयोग की जो सद्भावना राजदूत जिनको बनाया गया है कौन है? तो आंसर है इसका गौरी सावंत। यूएसए के राष्ट्रपति चुनाव में खड़े होने वाली भारतीय मूल की महिला कौन है? तो आंसर है इसका तुलसी गैबार्ड। सभी ने इनका नाम सुना होगा। हम बात करें भारत की पहली महिला flight commander, flight commander answer इसका शैलजा धामी। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। क्या है सही आंसर? शैलजा धामी। ठीक है, पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला जज कौन बन गई हैं? तो पाकिस्तान की पहली हम बात कर रहे हैं हिंदू महिला जज, तो क्या होने वाला है सही आंसर इसका? ठीक है, पहले भी जब मैंने करवाया था कवर तो उसमें भी बताया था मैंने आपको आंसर इसका सुमन कुमारी। ठीक है, तो ये पूरा अपडेटेड था पूरा नवंबर तक का। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो हमने यहाँ कवर अप किए हैं एंड आई होप आपको पसंद आया हो। प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.